हाई गाईज आज हम देखेंगे पतंजली आवला अचार का रिव्यू आवला जैसे हम इंडियन गूस्बेरी भी बोलते हैं इसके फायते बहुत जादा है यह वन केजी का पैक है प्लास्टिक का जार है तो आए देखते हैं पैक की ऊपर और क्या-क्या इंफोमेशन दी है य इसको तीन महीने के अंदर-अंदर इसको कंज्यूम करेंगे और इसकी जो लेड है ढकन है उसको आप टाइटली बंद करके रखें एफसेस याई मार्क दे रखा है लाइसेंस नंबर दे रखा है और पैक के पीछे यहां पे दी हुई है न्यूट्रिशनल इंफोमेशन तो इसमें 100 ग्राम की एक सर्विंग के अंदर 168 कैलरीज है 0.96 ग्राम प्रूटीन है कार्बोहाइडरेट है फैट है ट्रांसफेट 0 है कलस्ट्रॉल 0 है फाइबर अच्छी मातरा में है और सोडियम क्योंकि आमला तो बहुत खटा होता है तो वो तो ही तो ट्रांसफेट 0 है व खाई रहे हो आवला पूरी साल नहीं मिलता तो जब भी आपको वैसे मिले तो आप घच्चा खाओ अगर नहीं मिले तो आप आप अचार खाओ मुरब्बा खाओ आवले का रस पियो जो भी आप्शन आपको अवेलेबल दिखे उस तरह से आप आमला को जरूर कंश्यूम कर हैं तो आईए अब हम इसको खोल के देखते हैं तो यह यहां पर प्लास्टिक का जार था और यह सील पैक्ड है सील उपन करते हैं इसमें सरसों का तेल भी काफी नजर आ रहा है मुझे आवले को ना आयल वेडिक में सबसे चमतकारी दवाई बताया चाता है इससे बहुत सर एक वरदान है आवला हमारा ब्लड शुगर लेवल कंट्रोल में रखने में हमारी मदद करता है कलस्ट्रॉल का मंट्रोल रखता है इम्म्यूनूटी हमारी बढ़ाता है मेटबॉलिसम इंप्रूव करता है इसमें फाइबर अच्छी मातरा में होता है तो डाइजेशन में भी हमारी हल्क परता है और एक चोटे से आवला में लगबग चार नीबू और कई सारे संत्रे के बराबर विटामिन सी होता है तो आप सोच सकते हैं कि हमारे लिए कितना कितना फाइदे मंद है आखों के लिए भी बहुत इंप अच्छा रहता है तो आवले को अपनी राइ पीसिस आपको दिखेंगे जो से हम एक आवला को वनफोर्थ पीस में कर देते हैं उस तरह के पीसे से और बाकी थोड़ा मिक्स मसाला है पर टेस्ट वाइस इस गूड हेल्थ वाइस तो यह बहुत अच्छा होता है तो इसको जिस भी फॉर्म में आप खा सकते हो जरूर खा बाइ Farmे कर दो अवाइस बाhtुछ ऑइस वाइस प्लीघ भीस और लॉर्म में आव आवाईस करदा है तो रह बहुत कर देते हैं भीस में आवाई रहुत कर देते हैं बाद़े से दिखेंगे हो दॉर्वाईस प्लेड़ा है वाईस प्लेश पर गएस आवाई